Welcome to my channel S K knowledge class. दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा ग्राफ बनाने, बिल्कुल आसान तरीका से बताऊंगा कि ग्राफ कैसे बनाना है, जो कि समीकरण आपको दिख रहा होगा, इस समीकरण को हम लोग ग्राफीय विधि से हल करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए। दोस्तों अच्छे तरीका से मैं आपको बताऊंगा, तो पूरा देखिएगा वीडियो को। चलिए दोस्तों हम कॉपी पे हल करते हैं। देख सकते हैं दोस्तों हम समीकरण को लिख लिए हैं, ठीक। समीकरण x प्लस वाई बराबर तीन, उसके बाद है टू एक्स प्लस पाँच वाई बराबर बारह। तो इसको हम लोग समीकरण एक मान लेंगे दोस्तों। क्या करेंगे, समीकरण एक मान लेंगे, ठीक, समीकरण एक। उसके बाद दोस्तों इसको समीकरण दो मान लेंगे, समीकरण दो। अब ध्यान से देखिएगा, ग्राफ खींचने के लिए हमें x और y का मान चाहिए, ठीक। तो हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, x और y का मान निकालेंगे। चलेंगे समीकरण एक से, समीकरण एक से पहले समीकरण एक को हल करेंगे, ठीक। समीकरण एक है आपका x प्लस वाई बराबर तीन, ठीक। तो x बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन प्लस है तो ये माइनस वाई हो जाएगा, बराबर के उपगल जाएगा तो जो प्लस होता है वो माइनस हो, माइनस हो जाएगा, जो माइनस होगा वो प्लस हो जाएगा, यानी कि चिन्ह बदल जाएगा। अब क्या करना है दोस्तों, x और y का दो दो टेबल बना लेना है, ठीक। ध्यान से देखिएगा लास्ट तक, देखिए टेबल बना लिए दोस्तों, टेबल आपको बना लेना है, दो गो टेबल बना लिए, x का भी और y। अब इधर हम रफ करेंगे दोस्तों, ठीक ना। आप कहीं भी रफ कर सकते हैं, हम यहाँ रफ कर रहे हैं, ठीक। ध्यान से समझिएगा, रफ इसलिए कर रहे हैं कि आपको समझने में आसानी रहे। अब देखिए दोस्तों, हमें x बराबर क्या आया है कि तीन घटा y। अब y की जगह ऐसा मान रखना है दोस्तों, x का हल होके आंसर निकल जाए, ठीक। इसके बटे में नहीं है तो आसान तरीका से हल हो जाएगा। कुछ भी रखेंगे, y का मान मान लीजिए एक रखेंगे दोस्तों y के जगह, तो यहाँ हो जाएगा तीन घटा एक, कितना दो बचेगा, तो दो एक्स का मान निकल गया, x के जगह दो। अब फिर अलग मान रखना है, एक तो रख दिए हैं, अब दूसरा मान रखना है दोस्तों। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, अब की बार y के जगह दो रख देते हैं, y के जगह दो रख देना है, y के जगह दो रख दिए तो क्या हो जाएगा दोस्तों, x बराबर निकला है मेरा क्या, तीन घटा y, y के जगह दो रख दिए, तीन में से दो घटेगा एक बचेगा, तो x का मान एक निकल गया, x बराबर एक रख देंगे, ठीक। अब दोस्तों समीकरण दूसरा को हल करेंगे, लिखेंगे समीकरण, समीकरण दो से, ठीक। समीकरण दो क्या है, two x plus five y बराबर ट्वेल्व, ठीक। लिख देंगे दोस्तों two x plus five y अब बराबर बारह, ठीक। ध्यान से देखना आपको लास्ट तक। टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, बारह प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस पाँच वाई, ठीक। और जब x बराबर निकालेंगे दोस्तों तो इसके बटे में चले जाएगा, क्योंकि यहाँ देखिए यहाँ x का गुणांक कुछ नहीं था लेकिन यहाँ दो है तो कोई बात नहीं है। तो बारह घटा पाँच वाई इसके बटे में ही दो आ जाएगा, ठीक। अब क्या करेंगे दोस्तों, इसमें भी x और y का दो दो बॉक्स बना लेंगे, x और y का, ठीक। ध्यान से देखना है आपको, x और y का दो बॉक्स बन गया, ठीक। अब इधर फिर हम रफ करेंगे दोस्तों, ठीक। आप कहीं भी रफ कर सकते हैं। हमें x बराबर क्या आया है दोस्तों, बारह घटा पाँच वाई बटे दो आया है ना। अब y के जगह आपको ऐसा मान रखना है अपने से, ताकि दोस्तों x का मान पूरा पूरी कट के निकल जाए, क्योंकि बटे में दो है तो ध्यान से आपको रखना है। देखिए y के जगह हम क्या करते हैं दोस्तों, जीरो रख देते हैं, y के जगह जीरो, ठीक। तो ये हो जाएगा बारह घटा पाँच गुना y के जगह क्या रखे हैं, जीरो बटे दो, तो क्या हो जाएगा, ये जीरोवे हो जाएगा, यानी कि सिर्फ बारह बचेगा। देखिए पाँच गुना जीरो करेंगे जीरो, बारह में से तो जीरो घटेगा नहीं, तो यानी कि बारह बटे दो आ गया, तो ये छः निकल गया कट के, तो x का मान छः हो गया। अब दूसरा मान रखना है दोस्तों, दूसरा मान कुछ अलग रखना है, जैसे कि क्या है बारह घटा पाँच गुना वाई, वाई की जगह दूसरा मान अब की बार रखना है, दूसरा जीरो तो रख दिए हैं, तो y की जगह क्या करते हैं, दो रख देते हैं, ठीक। देखिए y की जगह अगर दो रख दिए यहाँ तो ये हो जाएगा बारह माइनस पाँच दूनी दस बटे दो, तो बारह में से दस घटेगा दो बटे दो हो जाएगा, यानी कि एक बार में कट गया, एक किसका मान निकल गया, x का, ठीक। अब यही दोनों मान को हम लोग दोस्तों ग्राफ पे खींचेंगे, ठीक। यह ग्राफ कॉपी है, इस पे हम लोग खींचेंगे। देखिए ऐसे x का लाइन होता है और ऐसे ऊपर से नीचे y का लाइन होता है, याद रखिएगा। यह वाला क्षैतिज वाला जो है x का लाइन होता है, उधर वाला y का लाइन। तो आपको इस मोटा वाला लाइन पे x और y का अक्ष खींच लेना है। चलिए दोस्तों, देखिए दोस्तों हम आपके सामने खींच रहे हैं, मोटा वाला लाइन पे खींच रहे हैं x अक्ष, ठीक। मोटा वाला लाइन पे x अक्ष खींच लेना, एकदम ध्यान से आपको खींचना है, हम आपके सामने खींच रहे हैं ताकि दिक्कत ना हो, ठीक। ऐसे खींच लेना है, खींच लिए दोस्तों, आप लोग पेंसिल से बनाइएगा ताकि दिक्कत ना हो, ठीक। यह हो गया आपका एक्स अक्ष, एक्स और एक्स डैश नाम दे देंगे। उसके बाद दोस्तों ऊपर से नीचा खींचना है आपको, ठीक। ऊपर से नीचा या नीचे से ऊपर एक लाइन ऐसे उधर के खींच देना है मोटा वाला लाइन पे, ठीक। जैसे यहाँ खींच दिए, ठीक। अभी क्या हो गया दोस्तों, वाई अक्ष हो गया, ठीक। नीचे वाई डैश लिख देंगे, ठीक। अब देखिए दोस्तों यहाँ ध्यान से समझिएगा, बीच में होता है जीरो एक्स के लिए भी और वाई के लिए भी, ठीक। और दोस्तों दायां साइड होता है एक्स अक्ष पे प्लस में एक दो तीन, प्लस में एक दो तीन चार पाँच छः सात, जहाँ तक आपके कॉपी में एडजस्ट हो जाए, ठीक। उसके बाद बायां साइड एक्स अक्ष में होता है ऋणात्मक, यानी कि माइनस में, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः, ठीक ना। यह आपका मूल बिंदु से इधर चले गया प्लस में, मूल बिंदु से चले गया माइनस में। और वाई अक्ष वाला में क्या होता है, नीचे माइनस में होता है, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः, जहाँ तक लिख सकते हैं। याद रखिएगा मोटा वाला लाइन पे आपको बैठाना है, जब भी हम बैठाएं देखिए मोटा वाला लाइन पे। ऊपर होता है प्लस में एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक। अब जो है दोस्तों इसी मान को हम लोग ग्राफ कॉपी पे खींचेंगे, ठीक ना। देखिए दोस्तों मान देखिए, यहाँ ध्यान से आपको समझना है। समीकरण एक का मान कितना है दोस्तों, एक्स दो वाई एक, ऊपर नीचा देखना, एक्स दो वाई एक, इसी को खींचेंगे। एक्स दो यहाँ है प्लस में, वाई एक यहाँ है। देखिए वाई वाला में एक जाएंगे, एक्स वाला में दो जाएंगे, तो ये कहाँ पर मिलेगा दोस्तों, देखिए दो और एक यहाँ पे मिला, इस बिंदु को ऐसे घेर देना है, ठीक। उसके बाद देखिए फिर एक्स एक और वाई दो, दोनों प्लस में है, एक्स एक और वाई कहाँ है, दो यहाँ है प्लस में, दो वहाँ, एक्स एक यहाँ, यह बिंदु मिल गया, ठीक। अब इस बिंदु इस बिंदु को ध्यान से आपको मिलाना है, ठीक। दोनों बिंदु को ध्यान पूर्वक मिलाना, आप लोग पहले पेंसिल से एक बार बना के प्रैक्टिस कर लीजिएगा, उसके बाद पेन से बनाइएगा। ऐसे आपको खींच देना है। खींच दिए दोस्तों। अब यह समीकरण एक खींचा गया, ठीक ना, समीकरण एक, इसका तीर मोड़ देना है दोस्तों, ठीक, ताकि आपको पाँच में पाँच नंबर मिल जाए।
अब देखिए दोस्तों, ये बिंदु क्या था, बिंदु आपको लिख देना है। बिंदु क्या था, पहला वाला एक्स दो वाई एक, तो दो कोमा एक, पहले एक्स होता है फिर वाई होता है, ठीक। उसके बाद दूसरा था एक्स एक वाई दो, एक्स एक वाई दो, ऐसे बिंदु दे देना है। समीकरण भी लिख देना है दोस्तों। समीकरण था, समीकरण एक था, क्या था, एक्स प्लस वाई बराबर तीन। समीकरण लिख देने से पूरा नंबर मिलेगा, कहीं भी लिख सकते हैं, यहाँ या यहाँ लिख देते हैं दोस्तों। एक्स प्लस वाई बराबर तीन, समीकरण, समीकरण एक, ठीक। अब दूसरा समीकरण को हम लोग खींचेंगे। दूसरा समीकरण यहाँ है, उसका मान करें एक्स छो वाई जीरो, ठीक। ध्यान से समझिएगा, एक्स छः और वाई जीरो, यानी कि जीरो वाई के जगह जीरो रह, जा, रह जाएगा, ना ही ऊपर जाएगा ना ही नीचे जाएगा, तो यानी कि छः के बिंदु पर रह जाएगा, ठीक। यहाँ क्योंकि एक्स छः है वाई जीरो है, तो एक्स वाला ही लाइन पर रह जाएगा। उसके बाद देखिए एक्स एक वाई दो, एक्स एक वाई दो, यानी कि पहले वाला ही बिंदु आ गया। देखिए एक्स एक वाई दो, यही बिंदु, ये बिंदु और ये बिंदु को फिर मिलाएंगे। देखिए दोस्तों एक बटे दो, सॉरी एक और दो, एक और दो बिंदु सेम है, इसलिए एक ही बिंदु पे माना गया, ठीक। अब दोस्तों ध्यानपूर्वक हमें क्या करना है, इसको और इसको मिलाना है, ठीक। ध्यान से देखिएगा पूरा, देखिए ऐसे मिला देना है, ठीक। इंची सही से रखना है आपको, ठीक ना, ऐसे मिला देना है। मिल गया दोस्तों। अब ध्यान से यहाँ देखिए, ऐसे भी इसको भी ऐसे मोड़ देना है। अब दोस्तों यह बिंदु क्या आया था आपका, छः कोमा जीरो आया था, देखिए छः कोमा जीरो, ठीक। उसके बाद दोस्तों आ, यह बिंदु तो वही था एक कोमा दो सेम है, और यह समीकरण दो था, तो समीकरण आपको तो दर्शा देना है। यहाँ लिख देते हैं समीकरण दो, इधर जगह नहीं है। समीकरण दो था दोस्तों two x plus five y बराबर बारह लिख देंगे, two x plus five y बारह बराबर बारह समीकरण दो, जहाँ भी जगह मिले वहाँ लिख देना है। अब यह आपका ग्राफ जो है सॉलिड बन गया दोस्तों, ठीक। तो दोस्तों अब इसमें आंसर निकालना है, x और y का मान निकालना है, ठीक। तो यहाँ ध्यान देना है समीकरण एक और समीकरण दो कहाँ पर कटा है, वही आंसर होता है। तो समीकरण एक और समीकरण दो जो है दोस्तों यहाँ कटा है, ठीक। ये अक्ष वाला पे ध्यान नहीं देना है, समीकरण एक और समीकरण दो पर ध्यान देना है। तो समीकरण एक ही है, समीकरण दो ही है, कहाँ पे कटा है, यहाँ कटा है। तो x किसके सामने कटा है, तो एक के सामने, x का आंसर एक हो गया।
अब y वाला में y अक्ष पे देखिए कहाँ कटा है, दो के सामने कटा है, y का दो हो गया, ये आपका आंसर हो गया। ठीक, इसी प्रकार आपको ग्राफ बनाना है। कोई भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा खोल कर लीजिए। दोस्तों कोनो समीकरण हो, जैसे हम आपको बताएं रफ में बैठा बैठा के मान एक बार में नहीं होगा, दो बार तीन बार प्रैक्टिस कीजिए हो जाएगा। दोस्तों बिल्कुल आसान तरीका हम समझाएं आपको। आ, बहुत लोग तो तीन गो मान निकालता है, तो हम सिर्फ दो गो मान पे ही आपको सॉलिड आंसर निकाल के दिखा दिए हैं। ठीक।